हालो फ्रेंट्स वागत है आपका माई चैनल पर तो फ्रेंट्स बहुत बार बच्चे रोटी सब्जी खाने के लिए मना कर देते हैं तो क्यों ना हम रोटी सब्जी के ही समान से कुछ ऐसा नास्ता बनाए जिसे बच्चे हस्टे खा ले तो ममा भी खुस और ममा के बच्चे भी खुस तो आज हम आपके लेकर आए एकदम मदिदार से जटपट से बनने वाले एकदम नए नास्ते की रेस्पी जिसे आप हकते में दो से तीन बार जरूर बनाएंगे तो चलिए इस मदिदार से रेस्पी को हम बनाना शुरू करते हैं उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेश्ट है अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि जैसे वीडियो अप अपिकेसर मिल पाएं सबसे पहले और आप हमारी आसान रेस्पी का फाइदाउट हापाएं सबसे पहले इस रेस्पी को मनाएंगे कच्चे आलू से यहाँ तो टाइम की बचा थे गैस की बचा थे जब भी आपको छटपटा खाने कामन करें बच्चे रोटी सबजी काने से मना करतें तो इस रेस्पी को आप फटाफ़र मना सकतें कच्चे आलू के साथ यहाँ पर देखिए मैंने दो आलू लिए हैं जो वेट ले हमारे 100 ग्राम है यहाँ पर मेरे बड़े बड़े आलू है तो मैंने दो लिए हैं अगर आपके छोटे हैं तो आप तीन ले सकतें और पर हम आलू को सबसे पहले चीर लेंगे तो अगरा की फैमिली बड़ी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकतें तो फ्रेंड आप हमारी यह मज़ेदासी रेस्पी कहां से देखने कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताईए और साथ ने जगा का नाम इतना बत जा सकते हैं अब आलू को हम ग्रेट करेंगे तो आलू को हमें पानी में ही ग्रेट करना है यहां पर देखिए हमने जो ग्रेटर इस्तमाल किया है ना बहुत ज़्यदा बड़ा वाला है चेन वाला ना बहुत ज़्यदा चोटे वाला है मीडियम अले का इस्तमाल किया है आल कि सुन्दा साल लोकाय का रेस्पी में अगर आप इसको ऐसे ही कर देते तो छोटे-छोटे लच्छे मिलते तो लंबे-रंबे अच्छे के लिए आपको इस तरीके से करना है तो चलिए पटाफ़ इसको हम द्रेट कर लेते तब तक आप वारी वीडियो को लाइक कर दीजिए क और आप लोग कमेंट जरूर किया किजिए मैं आपके कमेंट को जरूर पढ़ती हूं और साथ में रिप्लाइगी देती हूं तो फ्रेंड यहां पर देखिए दोनों आलो को मैंने ग्रेट कर लिया है लच्छे हमारे देखिए कितने ज्यादा बारीक और लंबे-रंबे मिले अब लच्छो कम हलके हाथों से इस तरीके से मसलते में वश करेंगे तीन से चार पानी तो नास्ता तो बहुत साए लोग कीसी कायत होती हुए जब भी आलू का नास्ता बनाते है गरं गरं घर जोड़ देते ए गंटे बाद खाते तो वो सॉफ्ट हो जाता है उसका कारण यह है कि आप लोग इस्टार्ट निकालते नहीं है तो इस्टार्ट को जरूर निकालिए तो चलिए तीन से चार पानी बॉस करके बाद लेके आते हैं फिर आपको दिखाते हैं और इस पानी को पौधों में डालेंगे बेश नहीं करेंगे डियर तो फ्रेंड यहाँ पर देखियो मैंने आलू के लच्छे को तीन से चार पानी अच्छे से बॉस कर दिया है इसका जितना इस्टार्ट था वो निकल चुका है लच्छा हमारा बिल्कु सफेद और इस तरीके से खिला खिला सा हो गया है और यहाँ पर देख सकते हैं लच्छे आप हम इसके क्या करेंगे एक फ्लेट में टास्ट कर देंगे सारा का सारा तो देखिये तरीके से मैंने टास्पर कर दिया है आप अब अब यहाँ अर्यके मैंने आत्म 170 घितास्पनी हॉई रचे चाहें सकतेγे replaced Tibet YOU कॉतियों साब्चाई और यहाँ पर आप बलीτο यहां पर मैंने half teaspoon डाला है आप इसको चटपटा बनाने के इसके दर हाफ टीश्पून डालेंगे चाट मसाला अगर आके पास चाट मसाला ना तो आप इसकी जगापे नेबू का रस्पी डाल सकते यहां फिर ड्राय आमची पौडर नहीं खटाई का इस्तमाल कर सकते फिर इस होमेड है अगर आपको इसकी रस्पी चाहिए तो कमेंट बाक्स से कमेंट करना मैं आपके साथ सेह करूंगी जारा नहीं डालना है सिर्फ एक से दो चुट्की डालना है इसके बाद हम इसमें ऑईल डालेंगे हाफ टीश्पून तक आप घियो बटर भी डा सकते हैं लेकिन नहीं तो अच्छे टूट जाएंगे अब इसको हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे यूकि हमने इसके अंदर नमक डाला है तो आलू को जितना ही पानी छोड़ना होगा छोड़ देगा ताकि हमें पता सब जाए कि यह हमारा कितना चुपा होगा तभी हम आगे का काम करे लिए चलिए इसको दो मिनट के लिए छोड़ देते हैं अब ना इसमें घी डालेंगे ना बटर डालेंगे ना ही ऑई डालेंगे जब मारा पैन गरम हो जाएगा तो यहां पर मैंने एक ग्लास आप किया है अगर आप सब से डालेंगे तो आपको दो कफ लग जाएंगे थो यहां पर मैंने चौथाई चंब में टाला है अपने टेस्के डालेंगे जितना खास्ते इतना डा सकते हैं फिसमें थोड़ी सी कुटी होई लाल में डालेंगे जिससे बहुत ही सुंदर सा लुखाएगा हाफ री स्पून डालेंगे जीरा जो हमाई नास्ते को टेश्टी ब अब तक उबाल नहीं आएगा हमें कुछ भी नहीं करना है जैसे उबाल आ जाएगा हम क्या करेंगे यहां पर हम ले लेगे सूजी जिसको रौर गोलते समेलेनर गोलते यहां पर देखें मैंने बारी पली सूजी का इस्तमाल किया है अगर आके पास मोटी वाली हो तो 20 ग्राम या और नापमे कप लिया है अगर आपके पास सरीके से कप ना हो तो आप मिजरमेंस कफा भी समांके सकते हैं अगर ना हो तो आप कटोरी भी ले सकते हैं फार वाली कटोरी ले लिगे अगर मिजरमेंस कफ ना हो थो दियर्स फोड़ी गोली सूजी डाल rodz Arctic सिमीक तो आपको दो बड़ा गिलास पाई डाला होगा तो जितनी आप सूधी ले रहे उसका आपको दुग्णा पाई डालना होगा बहुत ही बेसिक सा मेजरमेंट है इस बात का खयार लखेंगे तो जो आप दो बनाएंगे वह बहुत ज़दा ना गीला होगा और ना बहुत होगा इस तरीके से बन जाएगा तो सूधी को पकने में बहुत ही कम टाइम लगता है इसलिए जो बड़तर लिजएगा थोड़ा सभारी लिजएगा और फैला हुआ लिजएगा ताक्कि आपको इसको चलाने में कोई दिकत ना हो और बिल्कुल भी जले ना तो यहां पर द देखे विल्कु अच्छे से सिबट गई है और इस तरीके से पैन छोड़ने लेगी है गैस के फ्लेव को हम बद कर देंगे क्योंकि पैन हमारा गरा में उसी से और पक जाएगा यहां पर मैं आपको चक करने का तरीका बताऊंगी थोड़ा सा लेंगे और इसको इस तरीके स है और फिर इस्तवाल करेंगे गरम गरम मच हुएगा नहीं तो आपके हाँ जल जाएंगे हलका सा कुनगुना होगा तब काम करेंगे चलिए इसको साइड में लग लगते तब तक दूसरा काम करते हैं यहां पर देखे मैंने टास करके इसको साइड में रख दिया है ठंडा तो यहां पर प्याज को मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कर लिया है सिर्फ चोथा ही चमन डालना है प्याज को हम हलका सा टांस्पारेंट होने देंगे जब हमारी प्याज इस तरीके से टांस्पारेंट हो जाएगी तब एक ग्रीन चिली को हम इस तरीके सा तोड कर डाल दे तो वो लोग खाते तो मैं दो के लिया डाल दे रही हूँ अगर आप नहीं खाते हैं मेरी तरीके से तो मढ डालेगा तो कौन को लस्टन नहीं खाता है, कमेंड बॉक्स से कमेंड करके बताना डिया फिर इसके बाद हम इस पर डालेंगे मोमफली तो यहाँ पर देखें मैंने मोमफली दिया एक चमच जिसको हम 10-15 से करन अच्छे से बोल लेंगे अगर आपके पास मोमफली ना हो तो आप इसकी जगाप पर सफेटी ले सकते या पर नारियर भी ले सकते मोमफली को हमें काला नहीं करना है ना हिलाल करना है पर मोमफली अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और इसका जितना भी मॉस्चर हुए खतीम हो जाए लिन eliminating the mechanism यहां पर देखें बहुत ही प्यारी सी six BuNya अगर आग के पास ना होता है को भी ऐसे लेख से नार्मल हो tack नहीं होता जिससे रह्स के बहुत नहीं नहीं से полож़ा स्वाश में टो मुझे।। की की जगह पर क्छोपड़ा P racial हमें वहां होता है और वहरा थे मुझे। हुआ जीराओ काली मिश का पौडर करेंगे बस अब सारी जूजों को वापस से भून लेंगे तो यहां पर देखें भून लिया है और अब हम इसके अंदर नमक आड़ करेंगे एक से दो चुटकी गैस के फेलिम को बन कर देंगे और इसको एक खटू्री में निकाल लेंगे तो चलिए निकाल लेते हैं हिसमें डालेंगे ठीट सारा हारा धनिया, जिसको मैं डन्ठर के सार डालने हूं, डर्ठर ने बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है, तो इसको स्कुर करने की जुरुरत नहीं है, थोड़ा सा पाई डालेंगी, एक से दों चंब, ज्यादा पाई नहीं डालना रा है, और आप इ तेश्टी है लेकिन मैं इसको और जाए टेश्टी बनाऊंगी इसके उपर लगाऊंगी तड़का जिससे इसकी जो सेल्फ प्लाइप है वो भी बढ़ जाएगी टेश्ट भी बढ़ जाएगा और दूसरी बात इसका लुक भी बहुत सुन्दर आएगा और यह चटनी रस्ष इसको गरम कर लिया इस तरीके से दुवादार आप इसके अंदर आप कर देंगे इसको 10-15 से कर टकने देंगे काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे और इस तरीके से आप कर दिया है कितना बढ़ा सा लुक आ गया है टेस्ट भी अच्छा हो गया और इसकी सेल्फ लाइप में बढ़ गी है दस से पंदा दिनते की चटनी बिल्कुल भी खराब नहीं होगी चाहे तो आप इसको फ्रिज में श्टोर कीजिए चाहे तो आप इसको किचन के किसी भी कौने में रख दीजिए बिल्कुल भी खराब नहीं होगी इसकी वे गैरंटी लेती हो और इस चटनी के जितनी मातरा में डालेंगे तो आपका रिजट बहुत इच्छा हैगा अब आटे कॉंट टाउसवर कर देंगे इसके बाद हम इसके अंदर क्या डालेंगे हम इसमें डालेंगे एक क्रेण चिली जिसको हमें इस तरीके से मोटा-मोटा पर इसके बार हम इसमें डालेंगे ठेड सारा हरा धनिया अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो आप उदीने का भी इस्तमाल कर सकते एक सिम्ला मिच डालेंगे जो छोटे साइच की थी तो मैंने इस तरीके से पूरी ले ली है अगर आपके बढ़ी है तो आप सिर्फ आदा एक इंच के अधर को इस तरीके से मुटा मुटा कर लिया यह डाम देंगे इसके बार हम इसमें डालेंगे टेस्ट के कोर्णि नमक आप यतना खाते अपनाँ ला सकते आदा चमश में डालेंगे मोटीया हरी सओ इससे बहुत अच्छा टेष्ट वी आएगा खुस्दू भी या फिर नीबु का रज़ भी डा सकते हैं चौथाई चंपर छोषपे डालेंगे गरम मसारा जो मेरा होमेड है अगर आपको इसकी रहेंज पीचे यह तो कमेंट बाक्स से कमेंट करना मैं आपके साथ देर करूंगी फिसमें हम डालेंगे टर्मरी पॉडर कितना सिर्फ एक च चीट डालेंगे जो ये नास्ते को बहुत ही अच्छा सा कुरगुरा उकणुक भी लिस्टी बनाएगे तो वह हमारा चावल काटा तो वह हम डालेंगे 4 चोटा चमबस अगर आकका बड़ा चमबस है तो आपस दो डालना अगर आपके पास चावल काटा ना हो तो आप इसक तो आप निकालने के बाद उसको फैन के नीचे सुखाना है धूप में नहीं सुखाना है और जब वो सूख जाए तो आप उसको मिक्सी जार में डालकर पीस लीजिए और फिर इसको छांड लीजिए जो बारी बारी नुकलेगा वह चावल का अंटा है और जो मोटा मोटा अब इसमें हम एड करेंगे पानी तो यहां पर ठंडा ना गरम रूम टंप्रेचर का पानी एड करेंगे जो थ्वा थ्वा डालके अच्छे से मिलाते विए इसका हम बैटर उनाएंगे बैटर हमारा ना बहुत ज़दा गाड़ा होना चीए और ना बहुत ज़दा पतला त पाई डालने की गल्फी नहीं करनी है तो देखिए इस तरीके से मैंने थोड़ा थोड़ा डालके फिलाक में पाई डाला है यहां पर इतना बैटर बनाने मुझे एक ग्लास पानी था वह पूरा यूज हो गया है अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसकी इतन चमच पानी और इसके अंदर आड़ किया है और इस तरीके से हमारा बैटर बन चुका है जो ना बहुत ज़दा गाड़ा है ना बहुत ज़दा पतला है अब इसमें आड़ करेंगे हम गाजर तो यहां पर मैंने गाजर को ग्रेटर के लिया है आप चाहें चोटे-चोटे प आड़ कर सकते हैं यहां पर जो आपके किचने आपको मिले वो सब्जी आड़ कर दीजिए वैसे तो बच्चे बहुत दुरा नखरे करते हैं खाने में सब्ची लेकिन इस रेस्पी बच्चे खुसी-खुसी खाएंगे यहां पर देखिए आलू जो था इतना पानी छोड़ हमारा बैटर बन चुका है अभी आपको थोड़ा सा यह पतला लग रहा होगा लेकिन जैसे हमारा आटा फूलेगा तो यह गाड़ा हो जाएगा और जो हमने चावर काटर डाला है वह भी पूलने के बाद इसको और गाड़ा कर देगा तो चलिए इसको दोनर कर रच देते हम दूसरा काम करेंगे इसे साइड में रखते हैं तो फ्रेंड यहां पर देखिए इतना गुन-गुना है कि हम इसे आराम से छूपा रहे हैं बहुत ज़ड़ा गरम नहीं है अपनी हतेहली पर हम थोड़ा सा ओल लगा लेंगे आप यह बटर भी लगा सकते हैं इस तरीके स हतेहली को ग्रीज करने के बाद आप इसको हम अच्छे से बत लेंगे और मसल मसल करेंगे मसलने से दो पाइदे होंगे एक तो जो सूजी का विक्रावपन है वो खतम हो जाएगा और यह हमारा जो मिश्रौन है बिल्कुर अच्छे से चिकना हो जाएगा यहां पर आपको इ 10-15 second के यहां पर देके बातों ही बातों मैंने इसको उच्छे से इसको मसल मसल के चिकना कर लिया है यहां पर तरीके से कहटटा हो गया आप इसको हम शेक देंगे तो यहाँ पे इस तरीकेस्ब हम लेंगे और इसको यम 10 से 15 सेकंड वापस से हतेली मसलेंगे टाकि जो थोड़ा बहुत है वह भी खतम हो जाए तरह से हम पर इस Canis I जैसे इना रहे आफ मोटा है ना बहुत ज़़़ा पतला रहा है इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे, आप इस तरीके से बना के इसे हवाबन डिबे में भरके रख सकते हैं, जब आपका मन करें या महमारा या बना सकते हैं, तो चलिए बना लेंगे, तो फ्रेंट देखें इस तरीके से पहला बैस मैंने बना लिया है, बाकी में बात में बना कर दिए हैं आप जिसको निकाल के पटाफट बना तक तरीका बताएंगे तो यहां पे टीमर तौह अब इसका भी इसस्तेमर में नहीं होता है लेकिन वारा वड़तन हर घर में ओता है तो इसका इसस्तेमाल करेंगे और इस रेस्ट्री को आज हम इसमें बनाएंगे बहुत ही पटाफट बनेगी तो यहां पर देखिए इस तरीके से हमने ब्रस से इसको ऑईल को अपलाई कर दिया इसके उपर आप घियो बटर भी लगा सकते संसो का तेज भी लगा सकते अगर आपके पास ब्रस ना हो तो आप इसकी जगा पर फिंगर का इस्तिमार कर सकते और उंग्लि इसको लगा दिया है अब चलिया चलते इसको बनाने की प्रोसस की तरफ यहां पर देखे कर आहीं मैंने तीन से चार ग्लास पानी को रख दिया था अच्छे से गरम होने के लिए जब गरम हो जाएगा तब इस तरीके से हम इसके उपर यह रखतेंगे और अब इसको कवर कर कि कम से कम 2 मिनट के लिए इसको स्ट्रीम करेंगे यहां पे आपको इसे मीडियम प्लेम करना है और गया कि एक लिएक भी मिनट में है से should21 सकल personnes करेंगे तो चलिए जब तनकर हम ऑ막ड करेंगे का यहां तो टो आपके Buff stick थे लाच नोगे और साथ रखास तो आपे यहां पर देखके बिदो एक्षारी चूट रहा है किना और अपो देखेसे यहां पर देखेंट hosलो सीय दो गण और कि यहां पर बनात फैसे निकल लें तो और देखे इस तरीके से हमें इसको निकाल लिया है, यहां पर देखे जो हमारा बचा हुआ आलू था, वहां पर देखे जितना भी पानी था वो हमने इस्तवाल के लिए था उस बैटर में, अब इसके हम एक गाजर को ग्रेट करके डाल देंगे, फिर इसके बाद हम इसके डा करने के लिए अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा चावल काटा, दो चपमस्ता, अगर आपके पास चावल काटा ना तो आप इसके जगहा पर मेहदे का भी समाल कर सकते हैं, या पर कॉन फ्लॉर भी डाल सकते हैं, और इसको डाल के इस तरीके से मिक्स कर देंगे, इससे क्या देन छोटा चमच जा चुका है, अगर आपका बड़ा चमच है, तो आपको डेट चमच आएगा चावल काटा, यह देखिए, इस तरीके से हम इसको अच्छे से कर लिए हैं, यहाँ पर हम एक कटोरी ले लेंगे, यह देखिए, और अब इसमें हम बचा हुआ, अपना अच्छे से मिक कर लेना है, पहले, एक साथ पाई डालने की कलती मत करना, नहीं तो क्या होगा, बैटर पड़ जाएगा, तो अगर आपको रैस्पी में कुछ भी अच्छा लग रहा हो, तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजिए, और आपको रैस्पी कैसी लगती है, हमार जरा गाडा नहीं है, और बहुत जरा पतला भी नहीं है, अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर अपनी इस तरीके से टिक्की को डाल देंगे, और यहां पर हम इसको क्या करेंगे, इस तरीके से एक से दो बार घुमा देंगे, ताकि जो हमारा घोल है, इसके उपर अच्छे से लग जाए और पर हम इसको निकाल लेंगे इस तरीके से साइट में करके और इसके अंदर डाल देंगे और अब अपने सुखे हातों इसके उपर इस तरीके से कोटिंग करेंगे जिससे क्या होगा कि यह जो हमारा है यह बिल्कु अच्छे से चिपक जाएगा यह देखें इस कि उते फीलदी आइब गर में फहायों आपसे बनाको कि बनाने की जब एक सकती हूं इसे फेले ने नहीं को सब्एचाइब आप आकर भूझे तो बनाने ये फहले ही अभ़ूद आकर के विर गालेंगें प्छ पार जो लिएख्ञा मायशतरल नियुक्त करेंगे हत् íली और अगर आप colocar अगर को गर्माषत मैंसु हो गढाइगे तो समझ यह तेल गरब उचोगा है जब तेल करने वह जाएगा तो गैस के फैज के फ्लेंको मीडियं कर देंगे ह brands पेन की ठेखने की जरूरत की सब्सक्राइब करेंगे तुद्कस अबसह तो चलिए दो मिनट के बाद इसे चेक करते हैं तो फ्रेंट दो मिनट हो चुका इसको पकते हुए अब इसको पलटने से पहले इस तरीके से हम इसके उपर ऑईल डाल देंगे ताकि क्या होगा कि जब हम इसको पलटेंगे तो इसका शेप नहीं देकार होगा तो इस तरीके से कर्षी से आपको थोड़ा थोड़ा तो आयल डाल देना है अब इसको हम पलटने के लिए तो पलटने के लिए तरीके से चिम्ते का इस्तमाल करेंगे और इस तरीके से हम इसको अच्छे से बहुत ज़्यादा मोटे नहीं लगाएं तो इसको पकने मुस्किल से चावनें पर टाइम लगेगा और कलर देख लीजे कितना ज़्यादा कुफसुर होता है तो चलिए दो नट के बाद इसे चेक करेंगे तो फ्रैंट दो अमने अट हो चुका इसको दूसरे साइट से विए पकते वे चर्यज को पलट कर देख लेते हैं यह देखे कितना ज़्यादा देखने में फुस्किल लग रहा है खाने में से ज़्यादा बज़ेदार है और बहुत ही ज़्यादा सुल्कुरा और कृस्पी बना है तो यहां पर देखे इस तरीके से कुप हो चुका है अब हम प्रेम को बन कर देखे और इस तरीके से चनने में इसको निकाल लेंगे ताकि यह ईश्टर देले वापस उस्किला जाए कितना जड़ा देखने में फुस्रा लग रहा है ना Khan उससे जड़ा बनाने में आसाने मिश्जार कर रास जावा ही harley है लुयां लाइं इसका फारेंज कितना दरशा लग लग रहा है कहाने में अदर जडरा कृष्टी के सार्ट के साथ लग लेपara यहां पेर लेवर चटनी के साथ रहाएंगे मिस्षी जशने का संस्ट पार पार अर नास्ते को एक सब्सक्राइगे सकते यह मेरा होमेड केचप है अगर आपको इसकी रेस्पी चाहिए तो कमेंट बोक्स पर कमेंट करना मैं आपके साथ सेयर करूंगी इससे आप एक बार बना लेंगे तो पूरे छे मेरे तक बिल्कुरी खराब नहीं होगा तो जब भी आपका बन करें कुछ चटपटा खाने का तो आप इसे बना सकते किचन की बेसी चीजों के साथ इसे पना मैंदे के बनाया है बहुत ज़्यादा है लाइट बेट है और जितना जबनाने में आसाले कहाने में से ज़्यादा क्रिस्पी है तो चलिए इस रेस्पी को हमारा इसके से तरह बढ़ते हैं दुसरी करते समय एक बात का खया लग रहा है इसा नहीं करना एक बार इस तरफ से और एक बार इस तरफ से अगर आपको जाए जल्दी है तो आप इसके थोड़ा सा वेकिंग बोड़ा या खाने वाला मिठा सो डायट करके इसको तुरन परा सकते लेकिन मुझे जल्दी नहीं थी तो इसे में रेश्ट दिया है अब एक मीडियम साइज की प्यास को इस तरीके से हम लाश्ट में डालेंगे ताकि जो प्यास का क्रंच है वो बना रहे रहे नास्ते में इसलिए मैंने पाहले नहीं डाला था अगर आप यान निखाते तो इसको कर सकते हैं तो यहां पर अब इससे जिसमों मैंने पहला नास्ता बनाया था उसको मैंने साधा निकाल दिया तो थोड़ा सा पैन में लगा था उससी को मैंने रख्था है आप चाहे तो अगर फ्रस्क वाजर ले तो इसम sprechen दाल सकते हैं और प्चिवे तेल को बैल के फैला लेंगे और अब हम अपने बैटर को इस तरीके से अच्छा से प्पेट लेंगे ताकि जो विजिटेबल है विल्कुँ अच्छा से आपस में मिल जाए और अब हम इस तरह से इसके अदर डालेंगे करें जो विल्कुण के बहुत मिलने अविजिटी और ने आपस चया-पिटल तक पर दिखेंगे डौमृOND के बाद हम इसे चेक करेंगे और उसको टन करने का बहुत यातन तरीका बताएंगे आपको जिसे विलकुळी तूते गा नहीं तो फ्रेंट गुषरोड के बाद नहीं तो फ्रेंडौमरेंट हो चुका है इसको पकते वे प्रेंट दोम रहा है इसको दूसरे साइट से पकते वे चलिए इसको पलटकर देख लेते तो यह रेखिए विद्गो अच्छे से दूरों ही चाहिट से विल्कु पुफ हो गया उपर से कृस्टी अंदर से सॉफ है आप इसको इस तरीके से फ्लेट में निकाल लेंगे कित्र देखने में खुष्णा लग रहा है तो जब भी आपके बच्चे रोटी सब्ची खाने से बना करते तो आप इस तरीके से बना सकते दुबारा बनाने के लिए हमें तेल डालने की भी जरूरत नहीं है बस हमें अपने मिक्रम को इस बरीदिए से एक बार प्रेट लेना इच आपके बार चट्रणा साथ में अपने से अच्छे से मूर रहा है और आपको तोड़कर दिखाती हूं कितना जाबर जूसी बनाएं काफी जड़ा जल्ला है और इस चट्नी के साथ जो इसका कामनेशन है वह अलग ही लेवर का है आप एक बार इस नास्ते को चट्नी के साथ खालेंगे तो जब भी नास्ता बनाएंगे चटनी जरूह करेंगे अगर आपको होमेड केशप की रैस्पी चाहिए तो कमेंटक से करना मैं आपके साथ से करूंगी तो प्राइब कैसी लगी आपको हमारी मज़िदास सी रैस्पी कमेंट बाउक बताइएगा रैस्पी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीस वीडियो को लाइक कर देना से तो जब भी आपको बच्चे सब्जी रोटी खाने से बना करते तो इस रेस्पी को बरूरू ट्राय कीजिएगा तो चलिए मुझसर तो वेट नहीं हो रहा मैं जारी एंजॉय करने आप भी बनाईए खाईए अपनी फैमिली वालों को फिलाईए और रेस्पी कैसे लिगी कब करें दिरू बदेना लग्याल मैं तेक्र